मोहब्बत ही करनी है तो अपने देश से करो, माता-पिता भाई-बहन हरेक से करो, समाज की भलाई देश निर्माण के काम आओ, किसी के प्यार में पड़कर अपना सुख चैन न गंवाओ, अपना सुख चैन न गंवाओ। नमस्कार, स्वागत है आपका sampresanawithss में। मैं हूं DrSSTripathi। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं प्रेम, प्यार, मोहब्बत, लव, इन सब के बारे में। और हम यह भी जानने वाले हैं कि इन सब के इतर भी एक दुनिया है। प्यार के अलावा भी जीवन में बहुत कुछ ऐसा है जो प्यार से भी ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है। और हमारे बहुत सारे दर्शकों ने चाहा था कि मैं इस पर कुछ उनके बीच लेकर आऊं, तो मैं उनके बीच लेकर उपस्थित हूं। और मैंने इसमें अपने 30 वर्ष के शिक्षण अनुभव में जो कुछ अनुभव किया, देखा, सुना, जाना, इस बदलते दौर में पहचाना, उस सब को लेकर आपके बीच उपस्थित हूँ। माननीय दर्शकों, मैं इतना स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि मैं आपसे वही साझा करूंगा जो आपके हित में हो, आपके परिवार के हित में हो, समाज के हित में हो, देश के हित में हो, और जो कुछ आपकी भलाई के लिए मददगार साबित हो वही आपसे कहने वाला हूं। अब हम बात करेंगे आज का प्रेम किस प्रकार का है। तो माननीय दर्शकों, आज का अधिकांश प्रेम, जो प्रेम करने वाले उनमें अधिकांशतः आज जो देखे गए युवा वर्ग में, वह प्रेम न होकर केवल बाह्य आकर्षण से जुड़े हुए हैं, आसक्ति से जुड़े हुए हैं। इनमें कुछ जगह वासना का अंश भी पाया गया है। आज का जो प्रेम है वो प्रायः दिल से नहीं दिमाग से किया जाता है, और इनमें अक्सर ना तो सच्ची भावनाएं होती हैं, ना ईमानदारी होती है, ना जिम्मेवारी होती है, ना गंभीरता होती है, ना स्थायित्व होता है, ना ही अच्छे बुरे की समझ। यह मैं मेजोरिटी के बारे में कह रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि सच्चे प्यार करने वाले आज नहीं है या सच्चा प्रेम आज नहीं होता, होता है, लेकिन अधिकांशतः जो देखा गया है वह आपके सामने वर्णन कर रहा हूँ। तो ज़्यादातर का लोगों का प्रेम किस प्रकार का है उसके बारे में आप सुनिए कि ज़्यादातर लोग जो आज का युवा वर्ग है वो प्रेम को टाइम पास मानता है, टशन, फैशन, रुतबा, स्टेटस, डिजिटल फील या सेल्फिश टच, यहाँ सब कुछ है। अगर नहीं है तो मिसिंग है, तो सच्चा प्रेम मिसिंग है। और यह बात लड़के और लड़कियों दोनों पर लागू होती है।
लेकिन यहाँ मैं यह स्पष्ट कर दूं कि ये मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूँ, अधिकांश लोगों के लिए कह रहा हूँ। और जो युवा वर्ग है वो तो प्रेम को कुछ और ही समझता है। कबीर बाबा सैकड़ों वर्ष पहले कह गए हैं, घड़ी चढ़े घड़ी उतरे, वह तो प्रेम न होए। अगठ प्रेम ही हृदय बसे, प्रेम ही कहिए सोए। जो घड़ी घड़ी में बदल जाए, चढ़े उतरे, यानी आज के अर्थों में कहें तो नाराज होना, रूठना, मनाना, लड़ाई झगड़ा, यह सच्चा प्रेम नहीं है। सच्चा प्रेम तो वो है अनंत, अखंड, पाकीज़ा, पवित्र, वह है सच्चा प्रेम। आज के अधिकांश युवक युवतियां किसी हीरो हीरोइन, खिलाड़ी, किसी सिने अभिनेता अभिनेत्री, नेता, इन सब से प्रभावित होते हैं और इन्हीं का अनुकरण करते हैं। जबकि वो यह बात अच्छी तरह नहीं जानते शायद कि इनकी फैंटेसी दुनिया, इनकी चमक दमक की दुनिया अलग है, रियल लाइफ अलग होती है और रियल लाइफ अलग होती है। क्योंकि असली प्रेम को अगर जानना है तो आप सुनिए हमारे बड़े बुजुर्गों ने क्या कहा है। सच्चा प्रेम एक पवित्र पावन भावना है, एक एहसास है जो दिल से उपजता है, दिमाग से नहीं। सच्चा प्रेम एक सकारात्मक ऊर्जा है जो सुकून और खुशी देता है। सच्चा प्रेम में दिव्य है, विलक्षण है, जो किसी से भी किया जा सकता है। माता पिता, भाई बहन, बंधु बांधव, सजीव निर्जीव, भगवान, समाज, देश, किसी से भी हो सकता है। वह है सच्चा प्रेम। अब बात करते हैं यूथ के माइंडसेट की। माँ बाप की हाथों की लकीरें घिस जाती हैं बच्चों की फीस भरते भरते, कमाने के लिए चप्पलें घिस जाती हैं घूमते टहलते। और दुख जब होता है जब बच्चा लिखे होता है स्टेटस में My Love is my life. शायद ही कोई युवक या युवती होगा जिसने अपनी डीपी में, स्टेटस में माँ बाप की पिक्चर लगा रखी हो, जिसके पर्स में माँ बाप की पिक्चर हो। नहीं होगी, क्योंकि फैशन नहीं है। लोग उन्हें बैकवर्ड या कंजर्वेटिव मानेंगे, इस डर से वो कभी नहीं कर पाते ऐसा। और उनका प्यार भी है वो टी ट्वेंटी क्रिकेट टाइप का है कि पहले महीने में आई लाइक यू, दूसरे महीने में आई लव यू, तीसरे महीने में आई मीट यू, चौथे महीने में जो है आई मिस यू, पांचवें महीने में I am busy, छठवें महीने में नंबर ब्लॉक, और सातवें महीने में फिनिश्ड, ना तुम हमारे ना हम तुम्हारे। और एक और बड़ी विडंबना है आज के दौर में कि बेहतर विकल्प मिलते ही, बेटर अपॉर्चुनिटी मिलते ही लोग बाग पुराने दोस्त, पुराने साथी को छोड़ देते हैं और उसी साथी में अचानक उन्हें बीसों कमियां नजर आने लगती हैं। और फिर कोई ना कोई फालतू सा बहाना बनाकर, गैर जरूरी बहाना बनाकर, चूंकि उन्हें रिश्ते तोड़ने होते हैं तो वो रिश्ते तोड़ देते हैं।
और प्यार की जो वैल्यू है आजकल, वो सच्चे दिल से तय नहीं होती है। वो बड़ी पॉकेट, बड़ी गिफ्ट, बड़ी गाड़ी, इन चीज़ों से तय होती है। और प्यार जो है दिमाग से होता है। दिल तो लोग साइड में रख देते हैं, दिल तो यूं ही बदनाम है प्यार में। प्यार तो लोग आजकल दिमाग से कर रहे हैं। ज़रूरत ख़त्म, प्यार ख़त्म। प्यार तो डिजिटल मोड में चला गया है, एक ब्लूटूथ की तरह हो गया है कि अगर आप पास रहेंगे तो कनेक्टेड रहेंगे और जैसे ही आप दूर हुए वैसे ही वो नई डिवाइस की सर्च शुरू हो जाएगी। तो इस तरह का प्यार है आजकल। और प्यार की आजकल की नाराज़गियां भी बड़ी उल जलूल सी हैं। ब्लॉक कर देना, फ़ोन ना उठाना, भयंकर भयंकर से स्टेटस लगाना किसी एक को दिखाने के लिए, मैसेज बहुत देर तक ना देखना और धमकी देना कि हम आपको ब्लॉक कर देंगे। तो ये सारी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो प्यार में निगेटिव आ गई हैं और कहीं ना कहीं इनकी वजह से प्यार का नाम ख़राब हुआ है। तो हम कुछ और बातें करेंगे प्यार के बारे में एक छोटे से विराम के बाद। एक बार फिर से आपका स्वागत है sampresanawithss में। मित्रों, जिन्होंने हमारे चैनल को अभी ज्वाइन किया है या हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम और हमारी वेबसाइट, हमारे ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपके साथ ऐसे ही शानदार कंटेंट लेकर लगातार आने वाले हैं। तो मित्रों, हम बात कर रहे थे प्रेम प्यार के बारे में। तो हमें यह देखना है कि इस समय क्या चल रहा है, आजकल समाज में क्या चल रहा है प्रेम प्यार को लेकर। तो देखिए मित्रों, आजकल के दौर में प्यार बहुत अच्छी स्थिति से नहीं गुजर रहा है, क्योंकि भरोसा कहीं ना कहीं मिसिंग है और लोग खूब धोखा खा रहे हैं और धोखा दे भी रहे हैं, क्योंकि कोई किसी पे भरोसा ही नहीं करता। नतीजा ये होता है कि लोग धोखा गलत इंसानों से खाते हैं और उसका जो है खामियाजा अच्छे इंसानों को भुगतना पड़ता है, बदला लोग अच्छे इंसानों से लेते हैं। और आज के दौर में यह देखा गया है कि कुछ प्रेम प्रसंग युवा में, युवतियों में शुरू हो जाते हैं, स्कूल, कॉलेज, कोचिंग, मोहल्ले में, आस पड़ोस में, इनमें शुरू हो जाते हैं। और इनमें जो प्रेम प्रसंग शुरू होते हैं वो बिल्कुल टाइम पास होते हैं। लोग सोचते हैं कि चलो भाई अब साल डेढ़ साल यहाँ पढ़ना है या दो साल पढ़ना है, चलो प्यार व्यार करके टाइम ही पास कर लिया जाए, तो वो जुड़ जाते हैं और ये टाइम पास चलता रहता है साल दो साल।
और यही कारण है कि जहाँ इधर कोर्स ख़त्म होता है वहाँ प्रेम प्रसंग भी ख़त्म हो जाता है। आप अपने चारों ओर नज़र उठा के देखिए, आपको हज़ार पाँच सौ में कोई एक दो जोड़े ऐसे मिलेंगे जिनका कॉलेज, स्कूल, कोचिंग इंस्टीट्यूट वगैरह में साथ हुआ हो, बाद में उनका विवाह हुआ हो। एक दो जोड़े मुश्किल से ऐसे मिलेंगे, नहीं ज़्यादातर प्रेम प्रसंग जैसे ही कोचिंग ख़त्म वैसे ही प्रेम ख़त्म। और जो है लोगों की सोच भी बदल गई है कि जो है तू नहीं कोई और सही, और नहीं कोई और सही। लेकिन मैं यहाँ कहना चाहूँगा कि आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अपनी सोच बदलनी है। वो प्रेम बहुत नायाब चीज है। प्रेम किसी एक को दो, किसी नेक को दो, ये कोई नए साल की बधाई नहीं है जो हर एक को दो। और यहाँ हमें यह भी सोच रखनी चाहिए, जो कि ज़्यादातर युवा नहीं सोचते हैं। लोगों का सोचना यह है कि मेरी बहन बेटी सती सावित्री और दूसरे की बहन बेटी चालू आवारा। किसी शायर ने बड़ी मायूसी से कहा है इस बात पर, ये हालात ये माहौल मोहब्बत के काबिल ही नहीं, ये हालात ये माहौल मोहब्बत के काबिल ही नहीं, हर तरफ बेवफाई की बू आती है। तो सच है कि ऐसा ही चल रहा है समाज में। तो बात ये उठती है कि अब क्या करना चाहिए, कैसे स्थिति परिस्थिति में सुधार लाया जाए। यह बात कभी किसी न्यूज़ चैनल अखबार में नहीं आती है कि हर वर्ष हजारों युवक युवतियां इस टाइम पास प्यार के चक्कर में अपना कैरियर खराब कर देते हैं, अपनी लाइफ खराब कर देते हैं, अपनी पढ़ाई खराब कर देते हैं, कीमती समय, इज्जत, शोहरत सब कुछ गंवा देते हैं। और कुछ तो दुर्भाग्यवश इतना बुरा होता है कि अपनी जान तक गंवा बैठते हैं। और जब हर साल नया सीजन शुरू होता है, कुछ नए चेहरे आ जाते हैं और वही सब प्रक्रिया फिर दोबारा होती है और उन्हें समझ जब आती है जब वो बहुत कुछ अपना नुकसान करवा चुके होते हैं। अब बात उठती है कि इन सब की पीछे नाकामी की वजह क्या है। नाकामी की सबसे बड़ी वजह तो मुझे जो समझ आती है वो है, एक तो इनकी कच्ची उम्र, क्योंकि इतने बड़े नहीं होते, मैच्योर नहीं होते हैं। बेरोजगार होना इनका, इनके पास पैसा नहीं होना, घर वालों पर आश्रित होना, जॉब, कैरियर, स्टडी में सेटल ना हो पाना, कई बार प्यार के चक्कर में और बर्बाद हो जाते हैं, जाति पंथ के भेद होना, सामाजिक मजबूरियां होना। और यहाँ तक देखा गया आजकल तो स्कूली बच्चे भी, जो स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं, वो भी बड़े भयंकर भयंकर से स्टेटस लगाने लगे हैं। अधकचरे प्यार को वो भी पता नहीं क्या समझ बैठे हैं कि अगर आप उनके डीपी और स्टेटस देखिए तो मुझे लगता है लैला मजनू और हीर रांझा और रोमियो जूलियट भी शर्मा जाएंगे कि हमारे फूफा और बुआ ये कहाँ से आ गए जो हमसे भी ज़्यादा जानकार हैं प्यार के मामले में।
तो ऐसे हालात चल रहे हैं। अब बात उठती है कि ऐसे में पेरेंट्स गार्जियन के रोल कैसे हों। तो पेरेंट्स और गार्जियन के लिए यही नसीहत दी जा सकती है कि उन्हें अपने बड़े होते बच्चों के साथ कुछ क्वालिटी टाइम बिताना चाहिए, ताकि वो उनके साथ टाइम बिताएं और उन्हें पता चल सके कि बच्चे का माइंड सेटअप क्या है। आप अपने बच्चों पर शक न करें, उन पर भरोसा करें और उन्हें समझाएं कि बेटा पहले पढ़ाई लिखाई, कोर्स, कैरियर पर फोकस करो, जॉब में सेटल हो जाओ, कुछ बन जाओ, फिर इन सब के लिए सोचो। युवाओं में आए परिवर्तनों को माँ बाप पहचानें, उनकी आदतों में परिवर्तनों को पहचानें, देखें, क्योंकि हर बच्चे के पास मोबाइल है, क्या कर रहा है, कहाँ व्यस्त है, कहाँ गुम है, क्या देख रहा है, इन सब चीज़ों के लिए पेरेंट्स को समय निकालना चाहिए। और दुर्भाग्य से देखा गया काफ़ी सारे पेरेंट्स के पास टाइम नहीं होता, बच्चों को पैसा तो वो बहुत दे देते हैं पर टाइम नहीं दे पाते। लेकिन आपको टाइम देना चाहिए, पैसा उन्हें सुधार नहीं सकता, आपका टाइम, आपकी राय, आपका पास बैठना उन्हें सुधार सकता है। और उन पेरेंट्स को तो और ज़्यादा सजग रहना चाहिए जिन्होंने अपने बच्चे दूसरे बड़े-बड़े शहरों में पढ़ने के लिए भेजे हुए हैं। उन्हें समय-समय पर जाके चेक करते रहना चाहिए, बातचीत करते रहना चाहिए, परेशानियां पूछते रहना चाहिए, ताकि पता चले कि बच्चा गलत ट्रैक पर तो नहीं चला गया, किसी परेशानी में तो नहीं है, हो सकता आपसे ना कह पा रहा हो, तो पता करते रहिए आप उनका। और क्योंकि बिगड़ने के लिए एक लम्हा ही काफ़ी है जो उनका पूरा जीवन, पूरा कैरियर तबाह कर सकता है। और यहाँ पेरेंट्स को ये भी सोचना चाहिए कि अगर बच्चा सेटल है, जॉब में है, उसकी एज भी ठीक ठाक है और वो किसी लड़के या लड़की को पसंद करता है, तो माँ बाप को दूसरी ओर से भी बात करके उनके रिश्ते को जोड़ने के बारे में सोचना चाहिए। वैसे भी बच्चों के लिए भी मैं कहना चाहूँगा कि प्यारे बच्चों, हमारे देश में 90% रिश्ते माँ बाप ही तय करते हैं, जो कि सामान्यतया बड़े टिकाऊ और सफल होते हैं। अपवाद स्वरूप कुछ होता है ऐसा जिनकी वजह और बातें अलग होती हैं, लेकिन ज़्यादातर रिश्ते टिकाऊ होते हैं और अच्छी तरह परिवार चलते हैं। और वैसे भी बच्चों को ये मान ही लेना चाहिए, और मानते भी हैं बहुत सारे बच्चे, कि माँ बाप से बड़ा शुभचिंतक आपका दुनिया में कोई नहीं है, तो उनसे ज़्यादा हित आपके लिए कोई नहीं सोच सकता। तो सार संक्षेप में मैं यही कहना चाहूँगा कि देखिए, प्यार खराब नहीं है, प्यार करने वाले खराब नहीं है, लेकिन जो इस समय आजकल के दौर में जो चलन चल रहा है उसके लिए बच्चों को सावधान सतर्क अवश्य रहना चाहिए। और यह भी ध्यान देना चाहिए कि प्यार सेटल होने के बाद इसके बारे में सोचें तो ही ज़्यादा अच्छा है। पढ़ाई के बीच में ना आप पढ़ाई के रहोगे ना आप प्यार के रहोगे। सार संक्षेप में मैं यही कहना चाहूँगा कि राइज इन लाइफ, जीवन में ऊंचा उठिए, आगे बढ़िए।
वैसे भी दुनिया उगते हुए सूरज को प्रणाम करती है। अगर आप ज़िंदगी में सक्सेस हो गए, सफल हो गए, सेटल हो गए, तो मान सम्मान, पैसा, रुपया, प्यार, मोहब्बत सब मिलने वाला है, सम्मान सहित मिलने वाला है। इसी पर किसी मशहूर शायर की पंक्तियां हैं कि बहुत जी लिए आप उनके लिए, बहुत जी लिए आप उनके लिए, जिन्हें चाहते थे पसंद करते थे तुम। अब जियो फर्ज से हम सबके लिए, जिनकी आंखों के तारे सहारे हो तुम, जिनकी आंखों के तारे सहारे हो तुम। नमस्कार।